हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Massiveskill Mechanical में स्वागत है। आज के इस Vidio में मैं आप सभी लोगों से NMDC का मॉडल पेपर डिस्कस करूंगा, जिसमें कि मैं आपसे top 10 important hydraulic machine के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसके आंसर डिस्कस करूंगा। ठीक है, ये हमारा जो मॉडल पेपर का जो हम सीरीज़ लेकर के आए हैं अपने यूट्यूब चैनल पे, ये इसका पार्ट 57 है। ठीक है, यानी कि इससे पहले हम ऑलरेडी इस पर 56 वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने उन सभी मॉडल पेपर को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ठीक है, Vidio को शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि अगर आपको इस Vidio का फ्री में PDF चाहिए तो उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो Vidio को स्टार्ट करते हैं और Vidio को स्टार्ट करने से पहले मैं बोल दूं कि आप प्लीज़ इस Vidio को पूरा एंड तक देखिए, ताकि आप Vidio में कुछ भी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन हो या इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन हो आप उसको मिस ना करें। ठीक है, तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि if the net positive suction head यानी कि NPSH requirement for the pump is not satisfied then no flow will take place, cavitation will be form, efficiency will be low या excessive power will be consume. क्या बोल रहा है कि अगर हम यदि नेट पॉजिटिव सक्शन हेड जो है वो किसी पंप का रिक्वायरमेंट जो है वो फुलफिल नहीं होता है या सेटिस्फाइड नहीं होता है तो उस केस में क्या हो सकता है? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कैविटेशन will be form, यानी कि कैविटेशन रहेगा, इसीलिए जो है उसका नेट पॉजिटिव सक्शन हेड जो है वो सेटिस्फाइड नहीं होगा। ठीक है, अभी कैविटेशन क्या होता है, देखिए सेंट्रीफ्यूगल पंप में कैविटेशन अगर देखने से कैविटेशन मतलब होता है वेपर बबल्स। ठीक है, ये जो बबल्स आप देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे इन बबल्स को ही क्या बोलते हैं आप, कैविटेशन बोलते हैं। ठीक है, ये बबल्स जब एयर बबल्स जब आपका वाटर के साथ मिक्स होता है तो वो भी वैक्यूम और साउंड क्रिएट करता है, जिसे कि कैविटेशन बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है कि which of the following pump is successfully use for lifting water to the turbine. अगर टर्बाइन की जगह पे यहाँ पे क्या हो, बॉयलर हो, तब भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर सेम रहेगा। ठीक है, तो चाहे टरबाइन हो, बॉयलर हो या कुछ और अदर हैवी इक्विपमेंट हो, तो उस केस में भी इसका आंसर सेम रहेगा। क्या बोल रहा है कि ऐसे पंप का नाम बताइए जिसका यूज़ जो है टरबाइन से या बॉयलर से पानी को लिफ्ट करने के लिए किया जाता है। Centrifugal pump, reciprocating pump, jet pump या एयर लिफ्ट पंप। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जेट पंप। ठीक है, अभी जेट पंप को क्या है, ये देखिए, ये जो है जेट पंप है। ठीक है, जेट पंप कुछ इस तरह का दिखता है, ये इसका सक्शन हेड है और ये इसका इधर साइड में डिलीवरी हेड रहता है। ठीक है, अभी बात करते हैं एयर लिफ्ट पंप की। एयर लिफ्ट पंप जो है ना वो वैसा पंप होता है जो कि आपने कुआं देखा होगा गांव में, कुआं जिसको कि वेल बोलते हैं। ठीक है, कुआं काफ़ी गहरा होता है। ठीक है, कुछ इस तरह रहता है ना अगर, तो यहाँ से पानी, अगर कुएं से पानी निकालने के लिए जिस पंप का यूज़ करते हैं ना, उस पंप को ही बोलते हैं एयर लिफ्ट पंप। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो to lift water from deep wells के लिए है। क्वेश्चन नंबर 3 है कि which of the following is not a reaction turbine, यानी कि इन चारों में से कौन सा रिएक्शन टर्बाइन नहीं है, नॉट बोल रहा है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। फर्नेरॉन टर्बाइन, जॉनवेल टर्बाइन या थॉमसन टर्बाइन या पेल्टन व्हील। तो ये तीनों जो है वो रिएक्शन टर्बाइन है, पर पेल्टन व्हील जो है वो आपका रिएक्शन टर्बाइन नहीं है, ठीक है। ये आपका है पेल्टन व्हील जो है वो क्या है आपका इंपल्स टर्बाइन है। अभी पेल्टन व्हील कैसा दिखता है, देखिए ये पेल्टन व्हील या पेल्टन टर्बाइन जो है वो कुछ इस तरह दिखता है। इसमें इसका बकेट्स लगे रहते हैं इम्पेलर के साथ में, और यहाँ से नोजल के थ्रू उन बकेट को पानी से हीट किया जाता है, ठीक है। तो टर्बाइन बेसिकली क्या करता है आपका लिक्विड एनर्जी को आपका पावर में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है, मैकेनिकल पावर में। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि the width of the bucket for a Pelton wheel is generally double the diameter of jet, three times the diameter of the jet, या four times the diameter of the jet, या five times diameter of the jet. क्या बोल रहा है कि जो पेल्टन व्हील का जो बकेट होता है, अभी बकेट मतलब देखिए कहाँ पे होता है, ये जो आप पूरा देख रहे हैं ना, ये पूरा का पूरा पेल्टन व्हील है, ठीक है, ये पूरा व्हील है। हर व्हील के अंदर में छोटे छोटे बकेट्स होते हैं। ये जो अगर आप यहाँ देखेंगे ये अकेला बकेट है, इसके पीछे एक और बकेट है, जैसे यहाँ एक बकेट है, उसके पीछे ये बकेट है, ये एक बकेट है, ये एक बकेट है। तो ये जो बकेट है ना, आपको ये बताना है कि इस बकेट का जो विड्थ है, यानी कि ये चौड़ाई, ठीक है, इसको चौड़ाई को विड्थ बोलते हैं। तो विड्थ जो रहेगा पेल्टन व्हील का वो उसके डायमीटर का क्या रहेगा, तो डायमीटर का पाँच गुना रहेगा, ठीक है, तो five times. Option number D is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि for four fifty metre head of water shall be use Pelton wheel, Kaplan turbine, Francis turbine या नन ऑफ दिस। तो क्या बोल रहा है कि four fifty metre head of water मतलब क्या है ये, ये है आपका हाई हेड। तो हाई हेड के केस में कौन सा पंप यूज, सॉरी कौन सा आपका टर्बाइन यूज़ होता है, तो हाई हेड के लिए होता है आपका Pelton wheel, high head low discharge, ठीक है, Pelton wheel is the correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि the speed ratio in case of Francis turbine is vary from point one five to point three, point four to point five, point six to point nine या वन टू वन पॉइंट फाइव। तो जो स्पीड रेशियो होता है आपका फ्रांसिस टर्बाइन का वो होता है आपका पॉइंट सिक्स टू पॉइंट नाइन। तो option number C is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि slip of a reciprocating pump is negative. क्या बोल रहा है कि रिसिप्रोकेटिंग पंप, देखिए ये आपका जो है यहाँ पे दिखा रहा है, ये पूरा का पूरा जो अरेंजमेंट है इसको रिसिप्रोकेटिंग पंप बोलते हैं, ठीक है। ये आपका यहाँ पे सिलेंडर है, ये पिस्टन है, ठीक है, और ये आपका एयर वेजल्स लगा हुआ है, दो एयर वेजल है, एक सक्शन साइड में है, एक डिलीवरी साइड में है। ये आपका सक्शन पाइप है, ये आपका डिलीवरी पाइप है, ठीक है। तो आपका यहाँ से ये जहाँ से पानी उठा करके ये आपका सक्शन पॉइंट है, ठीक है, यहाँ से इसको उठा के लिफ्ट करके इधर लेके जाना है। तो ये आपका रिसिप्रोकेटिंग पंप का कंस्ट्रक्शन हो गया। अभी क्या बोल रहा है कि जो रिसिप्रोकेटिंग पंप में जो स्लिप होता है ना, वो निगेटिव किस केस में रहता है, जब सक्शन पाइप छोटा हो और पंप जो है लो स्पीड पे चल रहा हो, या डिलीवरी पाइप बड़ा हो और पंप जो है हाई स्पीड पे चल रहा हो, या सक्शन पाइप जो है छोटा हो, डिलीवरी पाइप बड़ा हो और पंप जो है लो स्पीड पे चल रहा हो। कभी भी जो नेगेटिव रहेगा ना वो तब रहेगा जब पंप जो है वो हाई स्पीड पे चल रहा हो, मतलब सक्शन पाइप जो है वो लंबा होना चाहिए और डिलीवरी पाइप जो है छोटा होना चाहिए। उसके बाद अगर वो पंप हाई स्पीड पे चल रहा है that means कि जो पंप है रिसिप्रोकेटिंग पंप वो स्लिप पे है, ठीक है, उसका नेगेटिव है।
क्वेश्चन नंबर एट है कि which of the following is not an impulse turbine. ये पहले हमने डिस्कस किया था नॉट आपका रिएक्शन टर्बाइन, पर यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं, not impulse turbine. Gerard turbine, turgo turbine, Pelton wheel, Kaplan turbine. तो Kaplan turbine is a correct answer. Kaplan turbine जो है आपका रिएक्शन टर्बाइन है, बाकी जो तीन है वो है आपका इम्पल्स टर्बाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन में आते हैं कि hydraulic accumulator is a device use to store strain energy, pressure energy, kinetic energy which may be supply to machine later on it. तो हाइड्रोलिक एक्यूमुलेटर का मतलब ही है कि एक्यूमुलेटर क्या करता है, एक्यूमुलेटर जो है आपका वो प्रेशर को जो है होल्ड करके रखता है, मतलब प्रेशर एनर्जी, ठीक है। तो option number B is a correct answer. ये आपका जो है हाइड्रोलिक एक्यूमुलेटर है पूरा का पूरा, ठीक है, कुछ इस तरह रहता है हाइड्रोलिक एक्यूमुलेटर। लास्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है कि द फर्नियर टर्बाइन, ये आपका फर्नियर टर्बाइन का डायग्राम है, ठीक है। ये अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये फर्नियर डायग्राम का डायग्राम है। तो the Farnier turbine is an axial flow turbine, inward flow turbine, outward flow turbine या मिक्स्ड फ्लो टर्बाइन। तो आपको बताना है कि फर्नियर टर्बाइन क्या है। तो देखिए फर्नियर टर्बाइन को बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि इनवर्ड और आउटवर्ड क्या होता है। ये देखिए अगर जो है ना जो पानी का जो फ्लो है वो सेंटर से इधर बाहर की तरफ जा रहा है, ठीक है, कुछ इस तरह जैसा कि इसमें जा रहा है, तो ये होगा आपका आउटवर्ड फ्लो रिएक्शन टर्बाइन। यही अगर उल्टा हो जाए, मतलब पानी जो है ना बाहर से आए और फिर टुवर्ड सेंटर की तरफ जाए, तो क्या होगा, वो इनवर्ड फ्लो, मतलब इन अंदर की तरफ आ रहा है वो फ्लो, तो इसलिए उसको इनवर्ड फ्लो बोलते हैं। पर यहाँ पे जो हम फर्नियर टर्बाइन की बात करें तो वो जो है आपका वो आउटवर्ड फ्लो रिएक्शन टर्बाइन है। तो option number C is a correct answer. अभी क्यू फॉर यू है, यानी कि क्वेश्चन फॉर यू। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है आपको मुझे नीचे कमेंट करके बताना है। मैं उम्मीद करूंगा कि आप मुझे इस क्वेश्चन का कमेंट करके राइट आंसर ज़रूर बताइए, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है कि the discharge through a turbine is directly proportional to H one by two, inversely proportional to H one by two, directly proportional to H three by two या inversely proportional to H three by two. तो ये चार ऑप्शन है, राइट आंसर नीचे कमेंट करके बताइए ए बी सी डी क्या है। अगर आप NMDC का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, और अगर आपको PDF से पढ़ना है तो ये हमने नीचे आंसर की भी लेके रखे हैं, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले।